घर की सफाई करना अपने आप में एक बहुत ही मुश्किल भरा काम है और घंटों घंटों तक सफाई करने के बाद भी हमें वैसी सफाई नहीं मिलती जैसे हमने उमीद की थी कहीं पर पैठेयर छूट जाते हैं तो कहीं पर डस रह जाती है ऐसे में हमारा सबसे अच्छा दोस्त होता है वैक्यूम क्लीनर पर क्या आप जानते हैं मार्केट में वैक्यूम क्लीनर भी डिफरेंट टाइप्स के आते हैं और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि आपको कौन सा वैक्यूम क्लीनर परचेस करना चाहिए तो चलिए बात करते हैं ऐसे ही तीन तरह के वैक्यूम क्लीनर्स के वारे में जो आपकी घर की सफाई चुटकें में उटा सकते हैं पर उससे पहले जानते हैं कि आपको किसी भी वैक्यूम क्लीनर को खरीदने से पहले किन चीज़ों का ध्या रखना चाहिए सबसे पहली चीज सर्फेस दोस्तों आपको अलग-अलग सर्फेस को क्लीन करने के लिए different attachments की requirement होती है जैसे कुछ vacuum cleaner आपके dye surface के लिए होते हैं तो कुछ आपके wet surface के लिए वहीं आपके कुछ vacuum cleaner दोना surface के लिए होते हैं और कुछ vacuum cleaner आपके best होते हैं sofa और carpet clean करने के लिए तो पहले यह जरूर decide कर ले आपको किस surface को clean करने के लिए vacuum cleaner purchase करना है second जो बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए वो है power of potability अब बार्केट में आपको vacuum cleaner अलग-अलग size और power के साथ मिलते हैं तो आप यह जरूर decide कर लें कि आपको एक compact vacuum cleaner चाहिए या फिर एक heavy duty vacuum cleaner जायकर compact vacuum cleaner की suction power कम होती है वहीं आपके heavy duty vacuum cleaner की suction power ज्यादा होती है और दोस्तों आपके compact vacuum cleaner को best vacuum cleaner for home भी माना जाता है third है filtration किसी भी vacuum cleaner का उसका filter एक बहुत ही जुरूरी पार्ट होता है और आपको different purpose के लिए अलग-अलग vacuum cleaner में different filters मिलते हैं तो आप किसी भी vacuum cleaner को choose करने से पहले यह जरूर देख लें कि उसमें आपको कौन सा filter मिल रहा है fourth is noise दोस्तों आपके heavy duty vacuum cleaner जादा noise produce करता है क्योंकि उसकी suction power जादा होती है तो जब भी आप vacuum cleaner purchase करें तो आप इस चीज का जरूर ध्यान रखें कि वो कम से कम noise produce करता हो fifth is supplied assesses दोस्तों आपको हर vacuum cleaner के साथ कुछ assesses मिलती है जिसमें आपको अलग-अलग size की nozzle मिलती है जिससे आप अपने sofa, curtain या फिर floor को clean कर सकते है तो इसलिए दोस्तों जितनी ज़्यादा आपको ये assesses मिले उतना ज़्यादा आपके लिए बढ़िया है तो ये थी कुछ बाते हैं जो आपको vacuum cleaner चूज करते टाइम ध्यान में रखनी चाहिए तो चलिए अब हम बात करते हैं ऐसे दमदार vacuum cleaners के बारे में जिन्होंने इंडियन मार्केट में अपने दबदबा बनाया हुआ है तो इसलिए best vacuum cleaner for home या फिर best vacuum cleaner in इंडिया के नाम से भी जानते हैं और दोस्तों हमने इस वीडियो को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है जिसमें हम आपको तीन डिफरेंट टाइप के vacuum cleaners के बारे में बताएंगे जिसमें हमारी number one पे है canister vacuum cleaner फिर आते है upright vacuum cleaner और उसके बाद आते है wet or dry vacuum cleaner और दोस्तों आप canister or upright vacuum cleaner से dry surface clean कर सकते हैं वहीं आप wet or dry vacuum cleaner से wet or dry दुनों तरह के surface clean कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम इन्हें one by one discuss करते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कैनिस्टा वैक्यूम क्लीनर की, इस तरह के वैक्यूम क्लीनर को हम बैस्ट वैक्यूम क्लीनर फर होम के नाम से भी जानते हैं, और इस कैटेगरी में जो तीन ऐसे वैक्यूम क्लीनर है, जो 30-70 watt की suction power generate करता है और आपके घर से dust को अच्छे से निकालने में help करता है और इसके लावा आपको इसमें मिलता है power cyclone 5 technology जो अच्छे से cylindrical chamber में airflow करता है और dust और air को अच्छे से separate करता है और इसकी performance को increase करने में help करता है इतना ही नहीं आपको इसमें मिलता है as certain filtration system जो 99.9% fine dust particle को capture कर देता है फिर चाहे वो pet hair हो या फिर dust might इसके साथ ही आपका ये vacuum cleaner इतना lightweight है कि आप इसके dust wind को एक हाँ से ही खाली कर सकते हैं और इसके लावा आपको इस vacuum cleaner में 9 मिटर का action radius और auto cord winder मिलता है जो आपकी power cord को कटने या फिर खराब होने से बचाता है इतना इन सबी फीचर के लावा आपको इसमें मिलती है दो असानी से चेंज होने वाली नोजल जिसमें आप एक integrated saw brush मिलती है जिससे आप furniture flat surface या फिर और folistry clean कर सकते हैं और साथ में आपको इसमें एक turbo brush nozzle मिलती है जिससे आप अपना carpet clean कर सकते हैं और दोस्तों इस टाइम आपको ये vacuum cleaner two year की warranty के साथ 8,990 रुपीस में मिल जाएगा पर दोस्तों इन सभी के price change होते रहते हैं जो लेने से पहले एक बार exact price description box में लिंक में जाके जरू चेक कर लें पर उससे पहले इस vacuum cleaner के कुछ कौन भी सुन ले दोस्तों आपको फिलिप्स के इस vacuum cleaner में अच्छी suction power और अच्छी build quality मिलती है पर आपको इसमें सिर्फ दो assesses मिलती है जिसकी वाज़े से आपको इस vacuum cleaner में सभी जगा की सपाई करने में प्रॉब्लम आ सकती है सेकेंड जी आप इस vacuum cleaner को सिर्फ 16 एंपेर सॉकेट में लगा सकते हैं तो अगर आपके घर में 16 एंपेर का सॉकेट नहीं है तो आपको 21 किलो पास्कल की suction power मिलती है जो अच्छे से आपके घर को साब करने में हेल्फ करता है इतना ही नहीं आपको इसमें वेरियो पावर का फीचर मिलता है जिससे आप इसकी suction पावर को अपने नीड के अकॉर्डिंग अजस्ट कर सकते हैं इतना ही नहीं आपको इस वेक्यूम क्लीनर में भी साइकलोनिक टेक्नोलजी 5 मिटर की दिए और उसके लावा यूरेकफोब आपको इस वेक्यूम क्लीनर के साथ अलग अलग ताइयं की अससे आप इस वेक्यूम क्लीनर से डिफरेंट जगा साफ कर सकते हैं और इनने कनेक्ट करना भी इतना आसान है जैसे फॉन से चार्जर क्नेक्ट करना और दोस्तों यह सब क कुछ आपको भी वन येर की वेंटी के साथ 7000 रुपीस में मिल जाएगा चलिए अब बात करते हैं इस वैक्यूम क्लीनर के कौन्स की आपको इस वैक्यूम क्लीनर में सिर्फ 2 लिटर की वेस्ट होलिंग वैस्ट ही मिलती है जिसकी वह इसे आपको इसे बार बार खाली करना प के सब्सक्राइब को नीचे दिए लिंक से पर्चेस कर सकते हैं इसे वैक्यूम क्लीनर की दुनिया का ओलरॉर की क्लीनर के शूफ़ेस क्लीन कर सकते हैं जैसे वुडं फ्लोर कारेक्ड सोफा फैबरिक टाइल और बहुत कुछ इतना निहीं इसमें आपको 1200 वर्स की मोटर मिलती है जो आपको निराज नहीं होने देगी इसके साथ आपको इसमें मिलती है फाइव डिफरेंट टाइप की अटेश्मेंट और त्री फ्री रियूसेबल डस्ट वैग जो कम सकम 500 रुपीज के है जो आपके सारी के सारी क्लीनिंग नीट को पूरी क करेगा इतना ही नहीं यूरेकाफोब के इस वैक्यूम क्लीनर में आपको आपको आटो कॉड़ वाइंडर डस्ट वैग फूल इंडिकेटर फोटो अपरेटेड पाउर आफ बटन और पोस्ट परस्टेश वर्चुल डेमो भी मिलता है और यह सब कुछ आपको यूरेकाफो आपको सिर्फ वैक्यूम का फंक्षन मिलता इसमें आपको ब्लोवर का फंक्षन नहीं मिलता आपको अप्राइट वैक्यूम क्लीनर से अपने पूरे घर को साफ कर सकते हैं चाहे वो कार्पेट हो, हैंड फ्लोर हो या फिर रग्स आप इससे कुछ भी क्लीन कर सकते हैं इस एक वैक्यूम क्लीनर में ऐसे बहुत से वैक्यूम क्लीनर है जो automatically आपके dust को sense करता है और उसके according power adjust करता है इतना ही नहीं आपको इसमें LED dust detector मिलता है जिसकी health से आप पाइजूट dust या फिर corners की अच्छे से सफाई कर सकते हैं और Eureka 4 का ये vacuum cleaner एक battery powered vacuum cleaner है इसे आप एक बाद चार्ज करने के बाद at least 40 मिन तक यूज़ कर सकते हैं और इतना ही नहीं आपको इस vacuum cleaner में cyclonic technology, post purchase virtual demo, wall mounted charging dock और 3 brushes मिलती है जिसमें आपको एक motorized brush, एक revise nozzle और एक 2-in-1 brush मिलती है जिससे आप floor, mattress और heart to reach area को अच्छे से clean कर सकते हैं और ये सब कुछ आपको अभी 1-year की warranty के साथ 16,000 में मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों आप हम बात करते हैं इस vacuum cleaner के तो आपको इस vacuum cleaner में इस price range में सिर्फ 1-year की warranty मिल रही है, second change आपको इसके साथ सिर्फ 3 SSS मिलती है पर दोस्तों अगर आपके लिए कोई बड़े कौन नहीं है तो आप इस vacuum cleaner को नीचे दिया link से purchase कर सकते हैं नेक्स माइ लिस्ट में second number पे हैं अकारो का royal upright vacuum cleaner इस vacuum cleaner में आपको मिलता है 170 degree का survival steering ताकि आप असानी से हर कोनी की सफाई कर सकें इसके साथ आपको इसमें मिलता है 2 लिटर का bagless whip वो भी 75 air wash की powerful suction के साथ जो किसी भी तरीकी की dust को clean कर सकता है इतना है नहीं इसमें आपको 25 foot की लंबी power cord भी मिलती है जिसकी वैसे आपको सफाई करते टाइम अब power outlet ढूनने की कोई जूरत नहीं और इतने सब फीचर के बाद भी अगारो रोयल आपको इस vacuum cleaner का तीन सैसिस देता है जिसमें आपको एक ख्रिवाई snoozen मिलती है जिससे आप corner या फिर hard to reach area clean कर सकते है एक sofa brush मिलती है और एक multi-purpose brush मिलती है जिससे आप अपनी shelf और cabinet क्लीन कर सकते है और यह सब कुछ आपको अभी वन यह की वेंटी के साथ 4,360 रुपीज में मिल जाएगा और दोस्तों इस vacuum cleaner के कुछ cons भी है जैसे आपका यह vacuum cleaner battery support नहीं करता है इसलिए आपको इसको हमेशा power से connect करना पड़ेगा सेकेंड अगार और और की complete body plastic ही है तो इसको यूज करते टाइम आपको इस चीज का ध्यान रखना पड़ेगा पर दोस्तों अगर आपके लिए कोई बड़ा कौन नहीं है और आपको एक affordable upright vacuum cleaner चाहिए तो आप इस vacuum cleaner को नीचे दियलिक से purchase कर सकते हैं अब आते है आपका सबसे बेस्ट है अगारो एस का वैक्यूम क्लीनर इसमें आपको 69 वाट की मोटर और 21.5 किलो पास्कल की सक्षन पाउर मिलती है मतलब यह आपके वेट और ड्राय सर्पेस को ऐसे साफ कर देता है जैसे वो कभी गंदा ही नहीं था इसके लावा आपको इस vacuum cleaner में ब्ल ब्रश मिलती है और यह सब कुछ आपको भी वनियर की व्रेंटी के साफ 5999 लुपीस में मिल जाएगा तो चलिए अब हम बात करते हैं इसके कौन्स की तो दोस्तों अगारो इसका यह वैक्यूम क्लीनर बहुत जारा नौइस प्रोड्यूस करता है सेकिंड चीज अगारो इस वैक्यूम क्लीनर जिसे आप घर और गार्डन दोरों क्लीन कर सकते हैं इसमें आपको 70 लिटर का वेस्ट करतेने के साथ 1000 वाट की पाउरफुल मोटर मिलती है और आपको इसमें ब्लोर फंक्शन भी मिलता है इतना ही नहीं आपको इसमें काटिलेज फिल्टर, सक्षन और इसके साथ हम बात करते हैं इस वैक्यूम क्लीनर के कुछ कौन्स की तो दोस्तो कार्चर का आपका ये वैक्यूम क्लीनर एक हैवी जूटी वैक्यूम क्लीनर है तो ये बहुत ही ज्यादा नॉइस प्रड्यूस करते हैं सेकेंड चीज इसका ब्लोर फंक्शन इतना पाउ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक जरूर करें और साथी साथ ये भी बताएं कि आपको कौन सा वैक्यूम क्लीनर प्राइस वर्दी लगा और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो यूसफुल लगी तो जल्दी से हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक् प्राइस्टा।